स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने टाटा को पार्टनर बनाया है और टाटा का ही टाटा कम्युनिकेशन नाम का जो कंपनी का ब्रांच है उन्हीं के तरफ से एक indicash बोल के कंपनी फाउंड किया गया है टाटा की तरफ से। आप इसका वेबसाइट चेक कर सकते हो। बेसिकली ये कंपनी एटीएम्स के ऊपर काम करती है, पूरे देश भर में एटीएम लगाती है ये कंपनी। अब आपको मैं ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आपके पास एक बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है। अगर आपके एरिया में एटीएम्स की कमी है, काफ़ी कम एटीएम है, तो आप इस काम को ले सकते हो फ्रेंचाइजी के रूप पे, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे किसी भी तरीके का एलिजिबिलिटी होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही मिनिमल एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट्स वगैरह हैं, जो मुझे लगता है कि अगर आप इस चांस पे डांस करना चाहते हो तो फटाफट से आपको करना पड़ेगा, क्योंकि एक बार अगर आपका एटीएम लग गया तो फिर कोई कंपटीशन दूसरा खड़ा नहीं होगा आपके आसपास। Because ATM जो कंपनियां होती है, जो एटीएम सेटअप करती है, चाहे वो बैंक के तरफ से हो या कोई फ्रेंचाइजी की तरफ से, वो 400 मीटर के रेंज मिनिमम रखती है, 300-400 मीटर। मतलब आपने सेटअप कर लिया एटीएम तो वहाँ से 300-400 मीटर के रेडियस पर कोई भी दूसरा एटीएम नहीं ओपन किया जाएगा, ठीक है। ऐसा मोस्टली होते हैं। तो आप सोच सकते हो कि ये आप अगर एक ओपन कर लेते हो तो कहीं ना कहीं आपका एक Side Income बन जाता है, अच्छा खासा Side Income आपका बन जाएगा और आप मंथली हर महीने कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ पैसे कमा पाओगे। अब देखो, आप सोचोगे कि एटीएम मशीन पहले तो आपके तरफ से कैसे बैठा जाएगा, एटीएम मशीन तो बैंक बैठाते हैं। लेकिन आपको बता दूं कि ऐसे बहुत से एटीएम है देश भर में जो फ्रेंचाइजी लेके किसी ने बैठाया है, और हर एक ट्रांजैक्शन पर, मतलब मान के चलिए आपने एक एटीएम बैठा दिया और मैं आपके एटीएम में जाके पैसा उठाया, तो आपको हर एक ट्रांजैक्शन का पैसा मिलेगा आपको, ठीक है। और तो और अगर मैंने पैसा भी नहीं रिडीम किया, बस मैं आ, कार्ड घुसा के बैलेंस इंक्वायरी या स्टेटमेंट इंक्वायरी करके आ गया, तो भी आपको पैसे मिलेंगे, ठीक है। यानी कि अगर आपका एटीएम मशीन में कोई लोग आता है तो आपको पैसे मिलते हैं। तो बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है। अगर आप लोग कुछ अच्छे बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ जो साइट से चालू किया जा सकता है उन सब के बारे में देखना और जानना चाहते हो तो काइंडली मैंने एक चैनल स्टार्ट किया है नया, जिसका लिंक आपको नीचे Description में मिल जाएगा, बिज गुरु नाम का, bizguru india, ठीक है। तो उस चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लो। वहाँ पे 2024 में हम लोग काफ़ी अच्छे अच्छे बिजनेस के आइडियाज़ और बिजनेस के मार्केटिंग स्ट्रेटजीज के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो और बाकी आप मेरा ये चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि इसमें भी हम लोग आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोस बनाते हैं। अब देखिए यहाँ पे अब शुरू करते हैं। मैंने आपको सब कुछ बता दिया है जो बताना था। ओके, तो यहाँ पे देखो हम आ चुके हैं इनके वेबसाइट पे। जैसे कि मैंने आपको बताया ये टाटा की तरफ से कंपनी है और Tata communication, basically Tata communication नाम का एक ब्रांच है टाटा का ही, ठीक है, उसकी तरफ से ये कंपनी है। और क्योंकि टाटा का कंपनी है तो आप आंख मूंद के ट्रस्ट कर सकते हो। और तो और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने इस कंपनी को पार्टनर बनाया है ताकि आप देश भर में अपना एटीएम सेटअप करो, ठीक है, उस कारण। ओके, तो और एक बेसिक सवाल होगा आपके मन में कि देखिए अगर सवाल है ना तो आप एक एफ ए क्यू बोल के एक सेक्शन है इस वेबसाइट पर, आप इस पर क्लिक करके ना बहुत सारे एफ ए क्यूज़ यानी कि फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चन, जो भी कॉमन क्वेश्चंस होंगे वो सब जान सकते हो, ठीक है। यहाँ पे काफ़ी सारे हैं, आप देख सकते हो। तो बहुत लोग ये भी पूछेंगे कि ठीक है, आप लोग यहाँ से देख लेना, बहुत सारे क्वेश्चन है जो आपके मन में होगा, एक एक करके देख लेना। How can I be how can I be an IndiCash ATM franchisee, तो क्या क्या करना है ये सब तो हम लोग देख लेते हैं। How much money I can earn by being an ATM franchisee, तो आप देख सकते हो आठ रुपये पर ट्रांजेक्शन में मिलेगा। मतलब लोग अगर सौ रुपये भी निकालते हैं तो आपका आठ रुपया आपको मिलता है, ठीक है, पर ट्रांजेक्शन में। और दो रुपया फॉर नॉन कैश ट्रांजेक्शन्स, यानी कि अगर कोई बैलेंस भी चेक करके जाता है तो आपको दो रुपया मिलता है। तो अब आप सोच के देखो, दिन का अगर सौ लोग भी आपके एटीएम में आने लगते हैं तो आप सौ में से आठ रुपये करके देख लो, मतलब मोस्टली तो लोग पैसे ही निकालने आते हैं, बैलेंस चेक करने कौन ही आता है, ठीक है। तो आठ ही रुपया मानेंगे तो सौ into eight, eight hundred rupees हो जाता है। बट मैं आपको बता दूं अच्छे खासे लेवल पे लोग जाते हैं एटीएम में, अगर दो सौ जन होने लगते हैं डे का डे तो sixteen hundred rupees per day आपका बस बिना कुछ करे हो जाता है, ठीक है, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो इसमें आपको ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे आप ये भी देख सकते हो कि आपको कितना इन्वेस्टमेंट वगैरह करना होगा। तो एग्जिस्टिंग indicash साइट आपको दो लाख रुपीज़ का रिफंडेबल इन्वेस्टमेंट करना होगा, ठीक है। मतलब दो लाख रुपए आपको मिनिमम चाहिए, लेकिन ये रिफंडेबल इन्वेस्टमेंट है। और, और ये फ्रेंचाइजी ओन्ड लीज साइट ये डेढ़ लाख डेढ़ लाख का रिफंडेबल होगा। और आपको कैश डालने के लिए तीन लाख रुपए तक का वर्किंग कैपिटल होना चाहिए। मतलब ये आपको कंपनी को नहीं देना है, आप अपने एटीएम मशीन में कैश डालोगे तीन लाख रुपए तक का, ठीक है। आपको समझा दिया जाएगा। देखो बेसिकली क्या होता है कि कंपनी का कोई आके वहाँ पे आपका कैश नहीं डालेगा, आपको ही जो कुछ करना है उस एटीएम मशीन में करना है, जो कैश डालना है उस एटीएम मशीन में आपको ही डालना है, ठीक है। उसके बाद आ, बस आपको मैनेज करना है, ठीक है। उसके बाद जितने भी कैश लोग निकालेंगे वो आपको आपके अकाउंट में मिल जाएगा, ठीक है। वो सब आपको ये कंपनी वाले समझा देंगे। बेसिकली यहाँ पे कैसे करके क्या होगा वो देख लीजिए। तो ये सब बहुत से क्वेश्चन है, आप लोग एक एक करके देख लेना। मैं बताता हूँ कैसे करके आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे आप देख सकते हो atm franchise शो हो रहा है, atm franchise, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ और इस वाले वेब पेज में आपको और थोड़ा डिटेल वगैरह मिल जाएगा कि किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हो। एंड यहाँ पे आप देखोगे कि कैसे करके क्या करना है, ठीक है। तो ये सब ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है। आप देखोगे यहाँ पे ये इन लोगों ने लगाया है, कुछ टेस्टिमोनियल है, उसके बाद कुछ फ्रेंचाइजी का बेनिफिट्स है, ठीक है, ये सब है। तो मैंने बेनिफिट्स आपको बता ही दिया है कि आठ रुपये अगर आपको पर ट्रांजेक्शन मिल रहा है तो कोई छोटी मोटी बात नहीं होती है, वो बहुत सही चीज़ है। बिना कुछ करे बस कैश डालते रहो, जो कैश निकालेगा वो भी आपको मिलते रहेगा एक साइड से, फिर बैंक से उठा के लाओ, ऐसे करके तो आपको बैंक, बैंक भी सपोर्ट करेगा आपका कैश निकालने और जमा करने में, ठीक है। और आप अपने एटीएम मशीन में एक दिन में पैसा जमा कर दो, फिर जो पैसा लोग निकालेगा वो पैसा आपको आपके अकाउंट में मिल जाएगा, वहाँ से कैश निकाल के अपने एटीएम में डाल दो। ऐसे करके सिंपल तरीके से आपका एटीएम सेटअप हो जाएगा और आप एटीएम को मैनेज करोगे और जैसे एटीएम मैनेज करोगे उस हिसाब से फिर आपको कमाई होते रहेगा आठ रुपये पर ट्रांजेक्शन के हिसाब से। तो बिल्कुल सही है। अब देखते हैं, अब लास्ट में बात कर लेते हैं किस तरीके से अप्लाई करना है। तो यहाँ पे देखिएगा इस atm franchise वाला में आओगे तो इंक्वायर नाउ पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको सारा अपना डिटेल्स डाल देना है। तो full name, email ID, pin code, state, city, area, ये सब सब सही से डालना है ताकि वो वो लोग अपना रिकॉर्ड चेक करेगा, ठीक है, कि इस एरिया में ज़रूरत है कि नहीं। तो अगर आपका एरिया में रिकॉर्ड चेक करने के बाद उन लोगों को ज़रूरत लगा कि हाँ यहाँ पे सही रहेगा तो आपको ये लोग कॉल कर लेगा। ऐसा बात नहीं है कि आपको तुरंत कॉल आ जाएगा, कुछ टाइम लग सकता है। अदरवाइज़ उनको अगर ज़रूरत समझ में आया आपका एरिया में तो वो लोग कॉल करेंगे, राइट। तो एड्रेस ऑफ द शॉप, मतलब आपका जो जगह होना चाहिए वो मिनिमम 50 स्क्वायर फीट का होना चाहिए, ज़्यादा नहीं, 50 स्क्वायर फीट बहुत ही कम होता है, ठीक है। और एटीएम में ज़्यादा जगह भी ज़रूरत नहीं पड़ता है हालांकि, तो मात्र 50 स्क्वायर फीट की जगह में आप शुरू कर सकते हो उस काम को। और अगर आप ये काम कर लेते हो तो आप सोचो कितना अच्छा रहेगा। और यहाँ पे कुछ चीज़ें और भी रहते हैं कि आप अपने जो जगह है उसको, उसमें आप एटीएम का franchise business मॉडल लेना चाहते हो या बस आप रेंट देना चाहते हो। तो रेंट वाला मैं रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि रेंट में आपको कुछ पैसे मिल सकते हैं फिक्स्ड, बट atm franchise ही ले लोगे तो सही रहेगा, ठीक है। एंड यहाँ पे दो नंबर पॉइंट में दिया गया है, are you willing to make a minimal investment of five lakh और मोर फॉर atm franchise. तो अगर आप लोग पाँच लाख मिनिमम इन्वेस्टमेंट कर सकते हो तो यस करोगे, अदरवाइज नो करोगे। तो मैं तो रिकमेंड करूँगा यस ही करने के लिए, क्योंकि और पाँच लाख अगर होंगे तभी करना, ऐसा नहीं कि कर देना। तो यस कर देना एंड यहाँ पे यस कर देना और जो डिटेल्स डाल के आप लोग सबमिट कर देना, ठीक है। उसके बाद जब भी इनके tata indicash के टीम को लगेगा कि आपको कॉल करना चाहिए और आपको ये फ्रेंचाइजी देना चाहिए, तो वो लोग आके, वो लोग फ़ोन करके आपसे डिटेल लेंगे और फिर उनके लोग आपके लोकेशन में आएंगे, आपके लोकेशन को चेक करेंगे कि यहाँ पे एटीएम बैठाना सही रहेगा कि नहीं। अब देखिए एटीएम वहाँ पे बैठाया जाता है जहाँ पे बहुत सारे लोगों को, मतलब लोगों का आवाजाही रहता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि बहुत ही अंदर में गांव का या शहर का बैठा लिए जहाँ पे ज़्यादा लोग नहीं है। तो कंपनी भी अपना फ़ायदा देखती है और आपको भी अपना फ़ायदा देखना है। आपको ये सोचना है कि मिनिमम क्या पचास आदमी, पचास ट्रांजेक्शन हो सकता है। अगर पचास हो सकता है तो आप सेटअप करो, ठीक है। और मान के चलो बीस तीस भी होता है पचास ये शुरू शुरू में तो भी ठीक है, धीरे धीरे तो वो आपका एटीएम होगा ही ज़्यादा, ठीक है। तो और भी बहुत सारी कंपनियां हैं, indicash में आप लोग अप्लाई कर देना अगर चाहते हो तो। और बाई चांस अगर यहाँ से काम नहीं बनता है, बहुत सारे और भी कंपनीज हैं। एक के ऊपर मैंने वीडियो ऑलरेडी बना के रखा है india 1 atm करके, वो वीडियो भी आप आप लोग चेक कर लेना, उसका भी लिंक नीचे Description में मिल जाएगा। एंड और भी एक दो कंपनियां हैं, उनके बारे में भी वीडियोस बना दूंगा। चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लो। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ।